नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आज हम आपके घर के किचन की बात करेंगे। आपके किचन में बहुत सारे मसाले हैं और उसमें एक मसाला है तेज पत्ता। आपके घर में होगा, वो पत्ता होता है, पेड़ का पत्ता है और ये मसाला आपके भाग्य को चमका सकता है। कैसे, आज हम आपको यही तो बताएँगे। तो देखिए, आप सभी किचन में अलग-अलग मसालों का इस्तेमाल भी करते हैं और किचन में जो मौजूद काली मिर्च है उससे लेकर हल्दी और तेज पत्ते, इन सभी चीज़ का टोने टोटकों में भी प्रयोग होता है, आपके किस्मत को बदलने में भी होता है। हालाँकि ये चीज़ें आपके खाने का स्वाद भी बढ़ाती है और स्वास्थ्य को भी बेहतर रखती है, लेकिन सही तरीके से आप इसका अगर प्रयोग करें तो यकीन मानिए न सिर्फ इसकी खुशबू, इसकी तासीर और इसका स्वाद अच्छा होता है, बल्कि ये आपके भाग्य को भी खूबसूरत कर देता है। तो इन तेज पत्तों का आध्यात्मिक अनुष्ठानों के साथ ज्योतिषीय उपाय में भी प्रयोग किया जाता है। आपको पता है, तेज पत्ता भगवान श्री गणेश को भी अर्पित किए जाते हैं। जिस तरह से गणेश जी को दुर्वा घास, भंगरैया का पत्ता, कनेर पुष्प का पत्ता अर्पित किया जाता है, अर्जुन के पत्ते अर्पित किए जाते हैं, उसी प्रकार तेज पत्ता भी गणेश जी को अर्पित किए जाते हैं। माना जाता है तेज पत्ता हर बुधवार को अगर आप गणेश जी को उनका जो गणेश जी के नाम हैं उनका उच्चारण करते हुए अगर आप उनको अर्पित करना शुरू कर देते हैं, कितने आप 21, 11 या कम से कम 5, एक भी अर्पित कर सकते हैं, पर एक नहीं करना चाहिए, आप 2 करें, 5 करें और उनका नाम लेकर अर्पित करें। यकीन मानिए मुश्किलें आसान हो जाएगी और आपके हर तरह की समस्या समाप्त हो जाएगी। तो सकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित करने के लिए ये प्रयोग बहुत लंबे समय से किया जा रहा है, क्योंकि ये प्रयोग धन को आकर्षित भी करता है और आपको धनवान बनाने में मदद भी करता है। तो हम आपको तेज पत्ता और काली मिर्च इनका सबसे पहले प्रयोग बताते हैं। अगर घर में बिना वजह समस्या रहती हो, कलह कलेश रहता हो, नकारात्मक ऊर्जा बढ़ गई हो, बेवजह टेंशन झगड़े लड़ाई हो, तब एक छोटा सा आसान उपाय करें। हर शनिवार के दिन आप तेज पत्ता 5 की संख्या में ले लें। अब 5 काली मिर्च और 5 तेज पत्ता, इनको आप एक साथ जलाएँ और जब ये धुआं धुआँ होने लगे तो पूरा घर में फैलने दें। आपके घर में सभी तरह की समस्याएँ दूर होंगी, लड़ाई झगड़ों से आपका घर मुक्त रहेगा और जो छोटे-छोटे कीटाणु वगैरह हैं, जो जीवाणु होते हैं, उनसे भी आपकी रक्षा होती है। माना तो ये भी जाता है कि अगर आप सपने, गलत सपने देख रहे हैं, बुरे सपने देख रहे हैं, तब आप इनसे बचने के लिए, कई बार आपने देखा होगा लगातार लोग बहुत खराब खराब सपने देखते हैं, रात रात भर सो नहीं सकते हैं, तो उनसे बचने के लिए भी आप तेजपत्ते का प्रयोग कर सकते हैं।
अगर आप बुरे सपने देखते हैं और अक्सर नींद से जाग जाते हैं तो एक आसान सा उपाय करें। आप जहाँ सोते हैं अपने तकिए के नीचे एक तेजपत्ता रख लें और अगले दिन इसको उठाकर किसी पौधे के पास रख दें। हर रोज ये करें जब तक कि आपको बुरे सपनों से राहत नहीं मिल जाती। यकीन मानिए आपको ये प्रयोग करने के एक से दो दिन के अंदर ही राहत मिल जाएगी। अब हम तीसरा प्रयोग आपको बताते हैं। सभी प्रयोग को आप ध्यान से सुने क्योंकि हर एक प्रयोग आपके लिए बहुत कीमती है, सबके लिए कीमती है। तो उसमें है, अब हम बात करेंगे धन को आकर्षित करने के लिए तेज पत्ता का महाप्रयोग कैसे करेंगे। कई बार आप कमाते तो हैं पर टिकता नहीं है पैसा, कभी बीमारियों में खर्च, कभी कहीं और, कभी इधर उधर, कभी खो गए, गुम हो गए, बहुत तरह की चीज़ें हो जाती है। बेवजह धनहानि हो रही हो तब आप शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी के चरणों में एक तेज पत्ता अर्पित करना शुरू कर दें। तेज पत्ता अर्पित करके कुछ समय रहने दें, फिर उठाकर पर्स में रख लें। ये आपका धनयोग को बढ़ाता है, बनाता है और पैसों से पर्स भी आपका भरा रहेगा, खाली नहीं रहेगा। तो धन को आकर्षित करने के लिए लक्ष्मी जी का आशीर्वाद ये तेजपत्ता दिलाएगा और अपने पर्स में रखना शुरू करें। अब अगले शुक्रवार को जब आप दूसरा तेजपत्ता माँ लक्ष्मी को अर्पित करके फिर पर्स में रखेंगे तो पहले वाला कहीं आप मिट्टी वगैरह में डाल दीजिएगा, रख दीजिएगा किसी पेड़ के नीचे। मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए भी तेजपत्ता का महाप्रयोग किया जाता है। कई बार होता है लंबे समय से कुछ ऐसी मनोकामनाएँ जो पूरी ही नहीं हो पा रही, चाहे वो नौकरी की समस्या हो, चाहे वो कर्ज की समस्या हो या फिर स्वास्थ्य की समस्या, घर की समस्या, कैसी भी समस्या हो, आपकी लंबे समय से विश पूरी नहीं हो पा रही है तो आप एक तेजपत्ता ले लें और तेजपत्ता के ऊपर सिंदूर से अपने इच्छा को लिख दें। सिंदूर से, अगर आप चाहें तो कुमकुम से भी लिख सकते हैं, कुमकुम ज़्यादा बेहतर रहेगा। अब अपनी इच्छा लिखें और आप चाहें तो लाल पेन का भी सहायता ले सकते हैं और इसे अपने घर के मंदिर में कुछ समय के लिए रख दें। फिर आप देखिएगा आपकी मनोकामना जल्दी पूरी हो जाएगी और बाद में जब मनोकामना पूरी हो जाए तो बहते जल मिले तो ठीक है, नहीं तो आप कहीं भी मिट्टी के गमले में रख दीजिएगा। कई बार आपकी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो परेशान आपको बहुत करती है, आप चाहते हैं कि उन चीज़ों से आपकी रक्षा हो, मुश्किलें समाप्त हो जाए, तब आप तेज पत्ते पर आप किसी भी रंग की पेन से आप वो समस्या लिखें जो आपको परेशान कर रही है और लिखकर उसको रोज़ शाम में जब आप दिया बाती करते हैं उस समय एक तेजपत्ता पर लिखें और उसको जला दें। राख को घर के बाहर, मुख्य दरवाजे के बाहर अगले दिन सुबह छिड़क दीजिएगा। और ये प्रयोग आप, आप शाम में भी छिड़क सकते हैं, लेकिन शाम में घर से बाहर कोई भी चीज़ नहीं डालना चाहिए।
तो ये प्रयोग आप लगातार कुछ दिन तक कीजिए, आपकी मुश्किलें समाप्त हो जाएगी। अब देखिए, घर को भी बुरी बला से बचाना जरूरी है, तो तेज पत्ते के टोटके करें तो उत्तम है। घर में जब आपको लगे कि नकारात्मक ऊर्जाएं, आकस्मिक समस्याएं परेशान कर रहा है, तब आप नकारात्मक जो मुश्किलें हैं उनसे बचने के लिए सात तेज पत्ता और एक चम्मच नमक ले लें। सिर के ऊपर से सात बार घुमाएं और घर के बाहर किसी स्थान पर या किसी पेड़ के नीचे ये पत्ता रख दें। नज़र दोष आपका उतर जाएगा और पीछे मुड़कर मत देखिएगा, क्योंकि पीछे मुड़कर जब आप देखते हैं तो फिर वो चीज़ें काम नहीं करती। अगर आपके वैवाहिक जीवन में कोई मुश्किल है तब तेजपत्ता का महाप्रयोग किए जाएंगे। जीवन साथी के साथ अगर बार बार झगड़े लड़ाई हो, तनाव रहे, तब आप सूखा हुआ तेज पत्ता रोज शाम को घर में कम से कम सात दिन तक एक एक करके एक जलाइए। रोज शाम में एक तेज पत्ता, कुछ करना नहीं है, बस आप एक तेज पत्ता लें और फिर आप उसको जला दें। सात दिन लगातार जलाइए, घर में ही जलाना है, पूजा स्थान पे जला सकते हैं। आपके और आपके जीवन साथी के रिश्ते मजबूत होंगे, लड़ाई झगड़ा समाप्त हो जाएगा। तो ये तो थी कुछ आपके लिए खास प्रयोग। अब अंत में कई बार होता है नज़र दोष ज़्यादा परेशान करता है या किसी ने कुछ करवा दिया है, आप बहुत परेशान हैं, तो आप एक और प्रयोग कर सकते हैं तेज पत्ता का।
तेज़पत्ता आपके मानसिक तनाव को भी कम करता है। अगर बहुत टेंशन रहता हो, नौकरी व्यापार की, घर की कोई भी टेंशन हो, तब आप रोज़ एक तेज़पत्ता रात में सोने के पहले अपने बेडरूम में जलाएँ। यकीन मानिए धीरे धीरे आपकी टेंशन समाप्त हो जाएगी। फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट करें। धन्यवाद।